सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को बटम को दबा कर साथ में ये बेल आइकन दबा के कर दे ओल के निशान पर क्लिक तो दोस्कों इसके लिए सबसे पहले आपको ये सब्टबक साथ पीछे जो केबल कनेक्ट हुआ है इसे एक बड़ खोल के देख लेना चाहिए लोस तो नहीं है या फिर अंदर पीन उनकुछ खराबी तो नहीं हो गया तो ये सब चीजे चेक करने के बाद एक बड़ जोड़ केबल कनेक्ट होए यहाँ की द्वार्य तो यहां से केबल को एक बढर खोल कर देख लीजेगा resistant कितले में शेद में च organs एक स्क्रीन देदी आपको टीवी स्क्रीन और यहां पर एक टाटास काई के डीश में यह सिग्नल ट्रेक कर रहा हूं तो मैं आपको दिखा देता हूं हलाकि जब मैं यह रिडियो शूट कर रहा था तब बाड़ी शो रहा था इसके लिए थोड़ा प्रोब्लेम्स हुआ करने में तो फिर भी मैं यहां पर दिखा रहा हूं आपको तो जब भी दिखे कि स्क्रीन पर अचनक काला हो जाए कि जो इ यह प्रोसे से सिग्नल रिसिप करने के लिए तो हमें तो अपना सेट मिटर या सेट फैंडर के दोवारा हम लोग सिग्नल ट्रेक करते हमरे लिए जी हो जादा है तो आपका लिए यह सही रहेगा या फिर कुछ बॉलियूम तरह जदा कर जेगा सेट अप हो है यह टीवी का इस तरह से बताया जाए जाए अटेल डिजिटल टीवी इस नोट रिसिविंग सिग्नल जब यह आवाज बंद हो जाए आप डिस ट्रेकिंग करो तब समझे नहीं कि आपका सिग्नल यही पर है बस लोग कर देना है टाइट कर देना है तो ऐसे करोगे तो आपका सिग्नल हो देखता हो आपको विडियो तुरह शोट कर रहो काफी लंबा हो जाए गया इसे लिए तो देखे मारा स्क्रीन पर आ गया है एक तो सिग्नल एक बड़ चेक कर लेता हो इसका तो यहां पर मैं सेटिंग्स पर जाता हूं सेटिंग्स पर ओके करने की बाद देखे सेकेंड लाइन है इसमें होके करता हूं फिर सिग्नल स्टेंग्ट किया है देख लेता है देखे सिग्नल स्टेंग्ट और कॉलिटी जोकि मेरा सफिशिया ने जितना आना चाहिए तो प्रोब्लेम्स नहीं, वे सारा चैनल्स में बढ़िया से, आज के लिए बजित नहीं जाई है।